2022 के चुनाव जैसे ही नज़दीक आ रहे हैं, वैसे ही हर पार्टी की तरफ से लगातार जो है रैलियां शुरू कर दी गई हैं। नई पार्टियां जो हैं वो अब आनी शुरू हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं इस वक्त खड़े हैं हम प्रेस क्लब में, जहां एक नई पार्टी का गठन हुआ है। बातचीत करेंगे पार्टी का क्या नाम है और क्या इनका मेन विशेष है। सर, अ, सबसे पहले आपका नाम?
मेरा नाम अमरजोत सिंह है। मैं क्रांतिकारी मजदूर किसान पार्टी Punjab एंड चंडीगढ़ का जनरल सेक्रेटरी हूँ। तो ये जो सिस्टम आजकल जो चल रहा है, जो समाज को या जो हर एक वर्ग के लोग को मतलब जो ज़रूरत है, ये उनके लिए ये पार्टी बनी है। जो दबे कुचले जिनको समझ समझा जाता है, तो उनके साथ हम खड़ते हैं, स्टैंड लेते हैं, इंसाफ दिलाते हैं। तो हमारा मेन मोटिव ये है भी जो मजदूर हैं, लेबरर्स हैं, किसान भी देखो, हर एक कोई किसान पचास किले वाला या बड़े बड़ी लैंड वाला नहीं है। जो दो किले वाला भी है या छोटी लैंड वाला भी है, वो भी एक मजदूर कैटेगरी में ही आता है। तो हम इनको जैसे कि इंडस्ट्री में हम लेबर्स जो है उनको हम एजुकेट करेंगे, ठीक है जी, उनको पढ़ाएंगे लिखाएंगे आगे टेक्निकली भी उनको जो मतलब कि रिक्वायरमेंट्स है, मतलब जो ये सियासी पार्टीज़ है जो ये तो इनको चाहती है भी ये नीचे लेवल पे ही रहें, ये कभी उठ ना पाएँ। हम उनको गले लगा रहे हैं, भाई आओ हमारे साथ, एक नया रेवोल्यूशन लेके आएँ, साथ इकट्ठे हो जाएं। तो हमारा यही मेन मोटिव है।
2022 के चुनाव आ रहे हैं, क्या मेन मोटिव क्या रहेगा? क्योंकि अ, हर साल देखा जाता है कि जैसे ही इलेक्शन आते हैं पार्टियां वादे कर रही हैं, आपकी तरफ से क्या मेन मुद्दा क्या होगा इस चीज़ को एक बड़ा क्या मेन रखा जाएगा?
देखो जी, मुद्दा मेन अब हमारा ये रहेगा भी जैसे बहुत सारे जैसे लॉलीपॉप देती है जो पार्टीज़ है, सियासी पार्टी तकरीबन लॉलीपॉप ही दे रही है सभी, हम ये कर देंगे ये कर देंगे। और जब मजदूर है उससे तो देखो कई जमी कई जगह में शामलाट की ज़मीनें होती है गांव में, है ना, वो कोई सरपंच कोई काबिज कर लेता है, कोई एमएलए होता है या कोई भी पॉलिटिकल लीडर है, वो तो मजदूर की ज़मीनें खो रहे हैं, मतलब कि अपने पास ले रहे हैं, ठीक है जी। हम जो चाहते हैं भी उनको उनकी लैंड मिले, उनको उनका घर मिले। जो अब देख रहे हैं अभी झुग्गी झोंपड़ी इतनी बनी हुई है अपने इधर Punjab में या कहीं भी चले जाओ, जो बाहर बैठे हैं उनको एक पक्का ठिकाना तो मिले। जो मतलब ये सियासी पार्टियां करती है भी जी इनको सिर्फ दारू पे रखो या कुछ और नशा दे दो जी, बस ये वहीं तक सीमित रहे और हमें वोट देते रहें, ठीक है, भी ये उठ ना पाएँ, राइज ना कर पाएँ। हम वो चीज़ें ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। बिल्कुल हम आ, सभी मजदूर जथेबंदियां हैं, किसान जथेबंदियां हैं, सभी के साथ हम तालमेल रख रहे हैं। तो उनका भी एक यही चॉइस थी भी भाई कोई कौन आएगा हमारे साथ, भी इतने हो गए हैं जितने लीडर्स आ रहे हैं, सभी कहते कुछ है करते कुछ नहीं। बट जो हमारी ये क्रांतिकारी मजदूर किसान पार्टी है Punjab की, ये उनको अपनापन लगा इसमें, तो सभी हमारे साथ तालमेल कर रहे हैं, टाई अप कर रहे हैं। मजदूर जत्थेबंदी बहुत बड़े लेवल पे हमारे साथ जुड़ रही हैं। तो <clears throat> हम जो है इनको एक तो अच्छी एम्प्लॉयमेंट देंगे, मतलब कि इंडस्ट्री बेस पे या गवर्नमेंट बेस पे भी जहाँ तक हमारा हुआ भी है ना, तो इनको एक तो लिटरेट करना हमारा मेन मोटिव है, क्योंकि जब तक ये लिटरेट नहीं होंगे ये अपने बच्चों का, अपनी फैमिली का डिसीजन खुद नहीं ले पाएंगे इन फ्यूचर के लिए। जब ये लिटरेट हो गए तो अपने बच्चे की भी लाइफ अपना सेटल कर सकते हैं, सब कुछ एक वो भी एक मतलब कि पॉवर्टी लाइन से ऊपर आके बात कर सकते हैं।
आपको लगता है कि 2022 के चुनाव नज़दीक आ रहे हैं और पार्टी का एक महीने पहले चुनाव, जब से एक महीने पहले पार्टी की घोषणा करना किस तरह लगता है? क्योंकि पहले ही नहीं करना चाहिए ये जो काम था, जो पार्टी का ऐलान करना, ये पहले नहीं करना चाहिए था। क्या लगता है कि ज- जो आम आप आपने कहा कि अ, क्रांतिकारी मजदूर किसान जो इस पे है, किस तरह देखते हो? क्योंकि चुनाव तो पहले ही एक महीने में।
देखो, ऑलरेडी ग्राउंड लेवल पे तो काम हो ही रहा है। क्रांतिकारी ये नहीं है कि हमारी अकेले की सोच है, बहुत सारे लोगों की ऐसी सोच है, लेकिन हर आदमी को एक प्लेटफॉर्म चाहिए, इकट्ठा करना है। अकेला अकेला आदमी तो कुछ नहीं कर सकता, अकेला मैं भी कुछ नहीं कर सकता, अकेला कोई हमारे जैसी सोच के बहुत सारे लोग हैं, लेकिन उनको कोई प्लेटफॉर्म ही नहीं है उनके लिए। तो ये प्लेटफॉर्म है उनके लिए बनाया बेसिकली, क्योंकि और जो भी अचीवमेंट्स आदमी कर सकता है वो क्लब होके ही कर सकता है, ऑर्गेनाइज होके ही कर सकता है। और पार्टी का मुद्दा एक ही है, डेवलपमेंट। और डेवलपमेंट की परिभाषा, डेफिनेशन एक ही है कि पावर्टी लेवल, बिलो पावर्टी लेवल जितने लोग रह रहे हैं उनको अबोव पावर्टी लेवल लेके आना है। डेवलपमेंट का मतलब मतलब ग्राउंड लेवल पे कंट्री के लिए काम करना है, ना कि सिर्फ वादे करने हैं।
आपने अपनी पार्टी की घोषणा की है, दूसरी पार्टी के साथ अगर हम कंपेयर करें तो क्या लगता है कि अ, किस वजह से ये कर रहे हैं?
देखिए, पहली बात तो कंपेयर वर्ड ही गलत है, क्योंकि comparison is always done by apple to apple. अब हम कह सकते हैं दूसरी पार्टी ऑरेंज है तो ऑरेंज को भी हम बुरा नहीं कह सकते। तो हाँ, ये तो एक सोच है, ये पार्टी एक सोच है सिर्फ अपने कंट्री के लिए कुछ करने के लिए, अपने देश के लिए कुछ करने के लिए, अपने Punjab के लिए कुछ करने के लिए। और अगर आप हिस्ट्री देखेंगे तो हमेशा रेवोल्यूशन को Punjab ने ही लीड किया है कंट्री के अंदर। तो मैं समझता हूँ कि ये पंजाबियों के लिए परमात्मा की बहुत बड़ी कृपा है और पंजाबियों को ये गुर दिया है कि वो आगे आएँ और ग्राउंड लेवल से वो लोग स्टार्ट होते हैं तो दुनिया अपने आप जुड़ती रहती है साथ।
किस तरह देखते हो केंद्र सरकार की तरफ से पहले अ, करतारपुर कॉरिडोर डोर का खोलना, उसके बाद बात करें तो कल एक ऐतिहासिक फैसला लिया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से कि जो तीन कृषि कानून बिल हैं वो वापस लिए जाएंगे, किस तरह आप देखते हो उस चीज़ को?
देखो, नंबर एक बात मैं अप्रिशिएट करूंगा कि वो कहते हैं ना, जब आँख खुले तभी सवेरा।
आफ्टर ऑल वो भी हमारे आज की डेट में तो प्राइम मिनिस्टर ही है, ठीक है ना। वो प्राइम मिनिस्टर बीजेपी के तो है नहीं है, प्राइम मिनिस्टर तो पूरी कंट्री के ही हैं, आपके भी हैं मेरे भी हैं। उन्होंने अगर डिसीज़न लेट आके लिया तो भी वी शुड अप्रिशिएट इट, क्योंकि ठीक को ठीक तो कहना ही पड़ेगा, ठीक है ना। लेकिन ये नौबत आए क्यों, हमारे लोगों को जाके चौकों पे बैठना क्यों पड़े, इसकी कॉस्ट कितनी बड़ी है आप ये देखो ना। इतनी बड़ी कॉस्ट पे क्यों करनी पड़े लोगों को, आवाम को, जबकि सब लीडर तो लोगों के लिए हैं, लोग लीडरों के लिए नहीं है, लीडर लोगों के लिए है, ठीक है ना। घर में एक फैमिली में एक फादर होता है, वो फादर सारी प्रॉब्लम्स खुद लेता है और वो अपने बच्चों को, अपनी वाइफ को, अपने बहन भाइयों को उनकी केयर करता है। तो ये लीडर भी तो मतलब एक किस्म से पेरेंट्स ही है ना पूरी कंट्री के।
आपको नहीं लगता कि जो ये फैसला है वो एक साल के बाद ही लिया गया है, जबकि कल गुरुपुरब भी था, बड़ा Punjab की बात को सबसे बड़ा दिन माना जाता है, कल का ये फैसला लेना, क्या इससे जो बीजेपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से जो ये फैसला लिया गया है, क्या इससे आपको नहीं लगता कि बीजेपी को तो फायदा होगा?
देखिए देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, Punjab में इन चीज़ों का फ़ायदा या नुकसान की कोई चांस गुंजाइश नहीं है, क्योंकि Punjab के लोग एजुकेटेड हैं।
सियासत पे?
Punjab के लोग ये बात समझते हैं कि एक तो ये फैसला जो लिया गया है, चलो फैसला बहुत अच्छा है, पहली बात तो ये मैं अप्रिशिएट करूंगा कि this decision are a very good decision, और उन्होंने बहुत सोच समझ के लिया है कि Punjab के लोग मतलब गुरु नानक देव जी से तो जुड़े ही हुए हैं, तो ऐसे मौके पे अगर मैं ऐसा, उनके लिए तो ये एक चौका मारने टाइप है कि उन्होंने एक चौका मारा है, सियासी दाव जिसको बोलते हैं वो तो है ही है, एवरीबडी अंडरस्टैंड दिस.
सियासी दाव जिसे कहते हैं, सियासी दाव खेला है।
बट चलो यहाँ हमें सिर्फ यही सोचना चाहिए कि डिसीज़न अच्छा है और डिसीज़न जब लिया तभी सही टाइम है। वो कहते हैं जब आँख खुले तभी सवेरा, तो अब लिया तो अब भी अच्छा है, नो प्रॉब्लम, ठीक है ना।
तो कह सकते हैं कि पहले अगर किसान किसान आंदोलन चल रहा तो आज जो आपकी तरफ से क्रांतिकारी मजदूर किसान जो पार्टी है, बाकी ये भी एक तरह क्रांतिकारी से 2022 के चुनाव हासिल कर सकेगी।
हाँ बिल्कुल, देखो क्या होगा ये तो वक्त बताएगा, क्योंकि देखिए it's not a small task. हमने बात की है कि अनएजुकेटेड लोगों को एजुकेट करना है, उनको समझाना है, उनको उनका कल्चर चेंज करना है। Nobody have the magic stick. हम कहें कि हमारे पास जादू की छड़ी है, वो घुमाएंगे काम हो जाएगा, लेकिन एक स्टार्ट होनी ज़रूरी है। स्टार्ट होगा धीरे धीरे, पाँच साल दस साल में आप देखोगे कि इसका रिजल्ट भी आएगा।
तो कह सकते हैं अच्छाई की शुरुआत हो चुकी है आज।
यस ऑफ कोर्स, अच्छाई हर जगह है, लेकिन अच्छाई को एक मौका चाहिए होता है आगे आने का। बहुत सारे लोग हैं ऐसे, बहुत सारे स्टूडेंट हैं ऐसे जो मतलब अच्छे हैं, जो जो कंट्री के लिए वाकई कुछ काम करना चाहते हैं। देखो देश तो अच्छाई से ही चल रहा है, बुराई से तो चल नहीं रहा, तो अच्छाई तो है।
तो कह सकते हैं Punjab में नई क्रांतिकारी एक शुरू होगी 2022 के चुनाव में।
यस ऑफ कोर्स, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
नई क्रांति शुरू।
और सही मायने में क्रांति जिसको बोलते हैं, जो सही मायने में क्रांति होनी चाहिए वही क्रांति हो रही है। और एक जिसको बोलते हैं ना कि ऑर्गेनाइज्ड वे में हो रही है और 21वीं सदी के अकॉर्डिंगली हो रही है। भी जैसे पढ़े लिखे होना चाहिए, अगर कोई कहता है, हमें कहता है एजुकेशन मिनिस्टर बनना है, तो we are going to ask first question to them कि भाई तेरी क्वालिफिकेशन क्या है, तेरा एक्सपीरियंस क्या है एजुकेशन के मामले में, कितने कॉलेज में तुमने काम किया है, कितनी यूनिवर्सिटी में काम किया है, कितने स्टूडेंट्स के साथ काम किया है। जब उसका ये एक्सपीरियंस होगा और वो आके एजुकेशन मिनिस्टर बनेगा तो I am sure कि रेवोल्यूशन आएगा ही आएगा। रेवोल्यूशन हमेशा ऊपर से आता है, नीचे से कभी नहीं आता।
तो मेरे साथ थे रेवेन्यू क्रांतिकारी मजदूर किसान, जिनका साफ तौर पे कहना है कि 2022 के चुनाव नज़दीक हैं, लेकिन इनकी तरफ से नई क्रांति जो है वो शुरू कर दी गई है 2022 के चुनाव के लिए। इनका दावा है कि यह पूरी सीट पर लड़ेंगे। मैं हूं अभिषेक मेहरा, News24 चंडीगढ़।